लेकिन ऐसा नहीं है कि बटे हुए है यादो जानते हैं इस देश में जैसे डलितों में भी ऐसा नहीं है कि पूरे देश के 15% दलित एक्दम बाबा साब की सपनों का भारत बनाने पे लगे हैं भाई इस समध देश के बहुत सारे दलित संग की शाखाओं में भी जा रहा हैं आदिवासी जा रहे हैं और बीजेपी में भी हैं जानते हैं इस देश में जैसे दलितों में भी ऐसा नहीं है कि पूरे देश के 15% दलित एकदम बाबा साब की सपनों का भारत बनाने पे लगें बहुत सारे दलित संग की शाकाओं में भी जा रहे हैं आदिवासी जा रहे हैं और बीजेपी में भी हैं वो जहां दो अप्रेल का भारत बंद करना पड़ा तो जितने लोग सत्ता में बैठे थे और जिसको कांशेराम कहते थे कि चमचा यूग वाला आया है तो यह जो चमचे बन के गए थे उनमें से कोई दो अप्रेल के भारत ब साथ जिग्यासों के उसको धीरे देर लोगों तक ले जाना है ओबी सी और कल्चरली उतना साउंड स्तरीस इसलिए नहीं रहा क्यों कि वह बंचना नहीं जेला जो वंचना दलित समाज और आदिवासी समाज जेला उतना ओबीशी को नहीं जेलना पड़ा यह सलीए धीरे ध अबासाब को भी इस देश में लागू करने में, किताबें चापने में, जन अंदोलन का चेहरा बनाने में, 40 साल लगें, 1950 में भारत आजात हुआ, 1980 के असपास पहली वा पुब्लिकेशन आया उनका, समगर प्रकाशन, 90 में भारत रत नमिना, जन अंदोलनों में मानिवर पूरे भारत में खड़े हुए, 50 सल तो वहां लगा, थोड़ा यहां लगेगा, ललाई सिंग यादो भी आएंगे, चंदिकापरसाद जिग्यासु आएंगे, जगदेव बाबु आएंगे, रामसर वर्मा आएंगे, लोहिया आएंगे, यह सारे मिल करके OBC समाज में अब स सब कामड लेकी नहीं जा रहे हैं, हाँ लेकिन OBC सिखायत हम लोग इसलिए ज्यादा करते हैं, कि आपकी जिम्मेदारी ज्यादा संख्या ज्यादा है, और जिस दिन आप अगर सांस्कृतिक तोर पर सजग हो जाएंगे, पूछिये सवाल, मैं तो उनसे यह कहता हूँ कि त अखिलेश यादों का आवास, जब करपूरी ठाकूर ओभी सी थे, भीहर में मुक्य मंत्री थे, राम नरेश यादो ओभी सी थे, यूपी मुक्मति और दिल्ली से किसने नारा बनाया, तो सारे लोग जो जो नारा लगाए, कि भही दिल्ली से चमडा भेजा संदेश, और ब जियाबार एसोसियेशन के नार सिंग यादो जी, बाबा साफ पर कारिकम कर रहे हैं, और अब देखिए बदल रहा है, राहूल जी, हमने दिल्ली विश्रत याले में जब बिरसा पूल एम बेटकर पिरियार का नारा लगा है, तो ओबी सी, दलित, आदिवासी, पसमांदा, यह बहुजय नेका बनाई थी हमने, और वो बन रही है, पस्यम का यादब आपको कहता है कि असलिए आदब नहीं पस्यम का ऐसा भी नहीं है, पस्यम में बहुत मुज़े बुला चुके हैं, सारे लोग एक जैसे नहीं, हाँ पस्यम में क्या है थोड़ा सा जमीन जाता है, संपन्यता है वह वंचना उस तरह जहले नहीं न ज्वाति के नाम पर तो इसलिए धीरे-धीरे हमें यह समझाना होगा जब जमीन की कीमत घटती जा रही है बिजनेस ब्यापार चोपट होता जा रहा है तो आप भी देखेंगे कि अच्छा आप तो ताकत वर थे लेकिन देश सब्सक्राइब करने तो प्रक्राइब करने जा रहा है जिसका परा हुआ है उसको कुछ पैसा दे करके हिंसा करवाई जा रही है जिसके पास कुछ लिए मजदूरी करने जा रहा है उसमें दलित पिछड़े आदिवासी समय थोड़े थोड़े और जो बहुत ताकतवर हैं उनके बच्चे विदेश में पढ़ रहे हैं उनके बच्चे हिंदु धर्म बचाने नहीं जाते तलवार लेकर के मस्जिद पर अटैक करने के लिए ब धीरे धीरे अब एक समय आएगा धर्म पर अच्छा दूसरी बात क्या है नफरत का काम हमेशा असान होता है धर्म के नाम पर नफरत फैलाना अंद विश्वास फैलाना आसान काम है तर्क और विवेक का काम है बिरसा फुले मिटकर पेरियार कल लजई का बहुज राजनीती इसको आप नहीं समझेगे लूहिया उस तरह की popular नहीं थे एकाद दो बार चुनाव जीते फिर तो उनकी पार्टी का क्या हश्रू हुआ राजनीती एक बात है सत्ता मिले आपको 90 के बाद इस देश के बहुत बड़ी आबादी पर सत्ता में आये ये लोग यूपी भी हर दोनों जग़ बहुत बदलाव भी किया अच्छा काम किया लेकिन विचार धारा कहीं कहीं आज पीछे हो गई है मंडल बनाम मंदिर की लड़ाई में मंडल बनाम कमंडल की लड़ाई में बहुजन बनाम सरोजन की लड़ाई में परसुनाम का फरसा बीच में आ जा रहा है गडेश बीच में आ गए भाती नहीं गडेश है तो ये जो बिचलन आया है मुझे लगता है कि खामी यहां है और समाज को आपने बहुत तयार किया नहीं चाहे सपा बसपा आरजेडी अभी भी मैं कहा रहा हूं कि ऐसा नहीं कि राजिनित फेल हो गई है एक दौर है सत्ता उनके पास है हिंदुवादियों के पास मीडिया उनके पास खरिद लिया है ब कुछ दिन की सत्ता मिली है हम आप सब लोग है नहीं यह बहुत कुछ उसके बाधा बने हुए हम भी बाधा बने मैं अभी मानता हूं राहुल जी इस देश में बहुत संक्या कावाम हिंसक नहीं है नफरती नहीं है बस दौर ऐसा है कि विजुलाइज ज्यादा हो रहा हमार से दौर आएगा एक चरण है जो ट्रांजेशन का फेज है जिसे हमको धैर से थोड़ा सा जुक करके थोड़ा सा विनम रहो करके जैसे अगर वी सी को आप चिड़ाएंगे तो आपकी तरफ जाएगा कि हिंदू बनेगा आसान तो उसको हिंदू बनना है वो शुद्र नहीं तो नहीं रहा सामाजी कुरूप से वनचना नहीं जेली जो दली बाजपा में चाहिए कि जो अपने लोग हैं जो वंचित शोशत 90% लोग हैं जो उधर के खेमे में चले गए प्रेम से समझा कर समवाद करके अपने वचारिक पुर्खों को ले जाकर उनके सामने रोज बात की जाया रोज संघर्ष किया जाया तब जाकर कि हम उन्हें अपने पाले में खी करी विर्षा जो आप कह रहे हैं उसको पढ़ने के लिए या उसको बताने के लिए मजब मैं उससे महत्पूर्ण संदेश दे रहा हूं छोड़ दो बिर्षा फुलें बटकर को पढ़ना इस देश के नौजमानों एक बात सोच के बताओ कि तुमारे घर में जब चर्चा हो करने का वकील डॉक्तर इंजिनियर विजनेस्वेन यह बनूगा वह बनूगा सब करूंगा आज क्या हो रहा है कि किसी पूछो क्या कर रहा है तो बेटा तिर्सूल लाकर के मस्जीद पर टैक करने जा रहा है एक बार सोच कि बताओ कि तुमको है इस्तिमाल नहीं किया जा धर्म संसत में खड़ा हो करके एक बाबा तो फिलाई सब रहते हैं मंदिर का चंदा सब जुटा करके नब्वे परसेंट वंची सोशित लोग उनको पैसा दे रहे हैं और वहां से धर्म संसत के नाम पर नफरत बो रहे हैं तो नौजवानों जरा मुझे एक बात बताओ जितन माबाब बैटके बताएं कि नवजवानों के लिए किस बार पर चिंता होती है उनकी पढ़ाई पर होती है नहीं उनके रोजगार पर नहीं होती है अरे तुम्हें बरबाद किया जा रहा है तुम्हें दंगे में इस्तेमाल करके छोड़ देंगे सारे दंगाई अगली बार सबस्क्राइब करें आपके अपने चैनल समतावाज टीवी को बैल आइकोन दवाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए